Uttarakhand में लगातार पिछले कई घंटों से लगातार बारिश जारी है। इसको लेकर के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी अभी आपदा प्रबंधन विभाग में पहुंचे हुए, औचक निरीक्षण है उनका। उन्होंने अधिकारियों को आदेश दिया है कि किसी भी हाल में किसी प्रकार की जनहानि ना हो, इसको लेकर के ध्यान रखा जाए और पूरी तरह से इस चीज़ को लेकर के सुनिश्चित किया है उन्होंने कि अधिकारी इस बात का ध्यान रखें कि किसी की भी जान माल की हानि ना हो। साथ ही उन्होंने आपदा प्रबंधन विभाग के तमाम अधिकारियों से मुलाकात की। इस वक्त पुष्कर सिंह धामी हमारे सामने है मुख्यमंत्री, और यहाँ पर औचक निरीक्षण कर रहे हैं। सीएम धामी का साफ तौर पर कहना है कि जिस तरह से प्रदेश में हमने लगातार कहा है कि हमारी पहली प्राथमिकता है लोगों की सुरक्षा और यात्रियों की सुरक्षा, क्योंकि इस वक्त चारधाम यात्रा भी चल रही है। चारधाम यात्रा में तमाम तीर्थ यात्री इस वक्त सफर कर रहे हैं। पिछले दिनों हमने देखा था कि पहाड़ी से बोल्डर गिरने से 3 लोगों की मौत हो गई थी। तो इसको लेकर के भी मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी काफ़ी सजग हैं और आपदा प्रबंधन विभाग में इस वक्त यहाँ पर निरीक्षण कर रहे हैं, तमाम चीज़ों का जायज़ा ले रहे हैं, अधिकारियों से बात कर रहे हैं, ताकि इस चीज़ का ध्यान रखा जाए कि बरसात के दिनों में जिस तरह से सड़कें बंद हो जाती हैं या फिर जिस तरह से लोगों को नुकसान पहुंचता है वो ना पहुंचे, इसको लेकर के आपदा प्रबंधन विभाग के तमाम अधिकारियों से बात कर रहे हैं। सर, आज आपने औचक निरीक्षण किया है, प्रदेश भर में बारिश हो रही है, तो क्या कहेंगे सर?
सभी को कहा है कि अभी अलर्ट मोड में रहना है और एक दूसरे से परस्पर कोऑर्डिनेशन करते हुए, सब समन्वय बनाते हुए सभी विभाग, और जहां भी आपदा की स्थिति होती है, अत्यधिक जल भराव की स्थिति होती है, उस स्थिति में फौरन जो है लोगों को सहायता प्रदान की जाए। लोगों को
कांवड़ यात्रा चल रही है, इसको लेकर के कांवड़ियों के लिए क्या संदेश है सर सरकार का? कांवड़ियों के लिए क्या संदेश है सर? कांवड़ यात्रा चल रही है।
नहीं, सभी हमारे शिवभक्त कावड़ियों का हम यहाँ स्वागत करते हैं, सबका अभिनंदन करते हैं, क्योंकि हरिद्वार एक ऐसा स्थान है जहाँ पूरे देश भर के कावड़ियों का पूरा केंद्र बनता है और वहाँ पर उसके आसपास के सभी मार्गों पर हमने सभी प्रयास किए हैं कि ये यात्रा सबकी अच्छे से हो। सभी विभागों को पहले से कहा है, मैंने भी स्वयं जाकर वहाँ पर समीक्षा की थी, बैठक की थी और मैं स्वयं भी नज़र रखा हूँ। सभी अधिकारी हमारे जो है उस पर नज़र बनाए हुए हैं।
हमारे साथ बात करने के लिए उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी थे, जिन्होंने साफ तौर पे कहा है कि प्रदेश में हम पूरी तरह से ध्यान रख रहे हैं कि कांवड़ यात्रा के दौरान यात्रियों का पूरा ख्याल रखा जाए। साथ ही जिस तरह से आपदा प्रबंधन विभाग में उन्होंने औचक निरीक्षण किया, इसको लेकर के उनका कहना था कि पूरे प्रदेश भर पे इस बात का ख्याल रखा जा रहा है कि किसी भी हाल में किसी प्रकार की जनहानि ना हो और साथ ही इस चीज़ को भी देखा जा रहा है कि यात्रा जो यात्री कर रहे हैं उन्हें किसी प्रकार की कोई तकलीफ ना आए। औचक निरीक्षण करते हुए मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने तमाम अधिकारियों को दिशा निर्देश जारी किए हैं कि पूरी तरह से इस बात का ख्याल रखा जाए कि जो यात्री हमारे यहाँ आ रहे हैं उनको किसी प्रकार की कोई असुविधा ना हो। साथ ही जो कांवड़ यात्रा चल रही है, कांवड़ यात्रा को लेकर के उनका कहना है कि कांवड़ यात्रियों के लिए हमने विशेष व्यवस्थाएं की हैं। तमाम अधिकारियों को हमने इस बात के आदेश दिए हैं कि कांवड़ यात्रा के दौरान किसी भी प्रकार से शिवभक्तों को किसी प्रकार की कोई परेशानी ना हो।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।